हेलो मैं प्रतिक्षा आप सपी लोगों का स्वागत करती हूं अपने यूटुब चैनल डिकबो की रशोई में तो आज फ्रेंड्स आप लोगों के लिए मैं फिर से कुछ नई रेश्पी लेकर आई हूं तो आएए रेश्पी चालू करते हैं बनाना फटाफट हेलो फ्रेंड्स तो आज में आप लोगों के लिए फिर से नई रेश्पी लेकर आई हूं तो आएए इस्टार्ट करते हैं यहां पर मैंने कढ़ाई रख दिया है कर्म हो गई है कढ़ाई हमारा गैशान करके अब इसमें हम डाल देते हैं तेल हम सरसोका डालें तो तेल हमारा दर्म हो गया है अब इसमें हम सबसे पहले हिंग डाल देते हैं चुट्की घर और एक टेवल इसको जीरा डाल देंगी खड़ा जीरा और यहां पर मैंने कट करके ले लिया है प्याज और हरी मुट ले लिया है तो पहले से कट कर लिये थे अब इसमें हम प्याज को डाल दे प्याज को बोल्डेन होने देते हैं तो जब तक हमारा प्याज हो रहा है सब तक यहां पर मैंने ले लिया है प्याज हमारा यहां पर लाल हो चुका है हम इसे अफसाइड कर लेते हैं इसी कढ़ाई में और जो मतर मैंने प्रिश्चे लिया है अब इसे मतर को हम इसले डाल देते हैं और इसे हम भून देंगे इसे च्राज की साथ इसे हम भून देंगे लिए देना है गैस का फ्लेम लो रखेंगे अब इसमें डाल देते हैं हलवी पावडर आधा चमश हम डाल देंगे हलवी पावडर थोड़ा सा यहां पर मैंने लिया है मिर्ट और जीरा को पीस के पावडर बना लिया था इसे भी डाल देते हैं लगभग एक चमश और इसे आप हम चलाल कर दो मिनट तक इसे भून लेंगे तो जब तक हमारे मतर भून रहें यहां पर हम ले लिए हैं एक आलू यह उबला लिये है और इसे हम कदूकस करके डाल देंगे इसी में पताफ़र आलू को डाल के हम इसे अच्छे से इसे मतर के शास जो है भून लेंगे देखे इसका कलर आप देख सेथिंगे बहुत ही अ है एक पटोरी भरके बेशन तो बेशन को भी अब इसमें हम एक कर देंगे और पहले इसे हम अच्छे से इसी में मिला लेते हैं कि तो दो मिलें तक देखे बेसन को भी ढालते हमें घुं लिया है पिज़े s को थे बेशन को बहुत हैًदोya कहने अब इसमें हम पास्ट करेंगे तो पहले हम जो मढ़ता प्वाद्ग दाले किक्रविए तो उसमें डौलिए अब यहां प्यायत झाले। यह लगब इस घिलास पानी डाल देंगे कम लगेगा तो और पानी डाल देंगे और इसे हम अच्छे से विपल चलाते रहेंगे इस्टे फ्लाना नहीं यह इसे की साथ नमक भि डाल देंगे कि नमक डाल देंगे तो यह अच्छे से मिल जाएगा तो टेस्ट अंसार नमक डाल देते हैं और अब इसे हमें लगतार पकाना है चलाते हुए बिल्कुल बहुत ही टेश्टी यह बनके तयार होगा गें वीडियो के साथ आप लोगो बिल्कुल बने रहेगेगा वीडियो को एसी बिल्कुल भी ना किया करें तो इसे हमें लगतार चलाते हुए पका लेना है तो यह अब हमारा पक चुका है अब देख सकते हैं बिल्कुल बढ़िया से यह गाढ़ह होु चुका है यह दिखिए तो गैस को कर देखते हैं आफ तो इहां पर मैंने लिया है हरा धनिया काटकर तो हरे धनिया को डाल देखते हैं गैस को मैंने आफ कर दिया अब इसे हरे धनिया को डालके अच्छे से मिला लेंगे इसे कलर जो है देखने में अब कलर देख सकती हैं बहुत ही बढ़ना लग रह तो आईए आदि करते हैं क्यार, यहाँ पे मैंने एक प्लेट ले लिया है, प्लेट में हलका सा तेल लगा लिये हैं, अब जो यह बना के हम रखें हैं पेश्ट को, इसमें हम डालके इसे फैला देंगे, पूरे को डालेंगे और इसे अच्छे से फैला लेते हैं, तो इहाँ इसे जो है, बिल्कुल हाथों से ऐसे कर देंगे, ताकि यह बराबर बिल्कुल हो जाएगा, यह देखें, और इसे हम पांच मिनट के लिए ठंडा होने के लिए फोड़ देते हैं, फिर इसे हम ठीस में कातेंगे, तो यहाँ पे फैला पांच मिनट हो चुका है, और यह ठं अब इसे ही सभी पीसे कर सकती थी, यह रिखें, तो यहाँ पे मैंने पैन रख दिया है, पैन हमारा गर्म हो गया है, अब इसमें हम डाल देते हैं तेल, बहुत जादा तेल हमें नहीं चाहिए, थोड़ा शबस, दो चम्रत के लगभग हम तेल डाल देंगे, इसे चारो तर के रखें हैं, यह देखें, इतना बढ़ना किसे सुगा है, बस इसे हम एक एक करके डाल देते हैं, आप चाहें, तो बिना यह फ्राइ किये भी खा सकती हैं, बहुत ही यम्मी और तेस्टी लगेगा, लेकिन बच्चों को नहीं परशंद आएगा, तो इसलिए में हल्का सा कर देती हैं, तो अब इसे हम फलट रहते हैं, बहुत जागा दिप फ्राइ नहीं करना है, इसना बहुत है, इसे इसका टेस्ट जो है, और भी बढ़ जाएगा है फल्का सा फ्राइ कर लेने से, बहुत ही यम्मी नास्ता ये बनके कैयार होता है, और ज़जपट बनने वाली यहां पर यह फ्राइ हो चुका है, इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं, आपको दिखाते हैं पास से बहुत ही बढ़िया और जटपट बनने वाला ये नास्ता, आप चपी काय, शुबर के नास्ते में, शाम के, चाय ते भी बना शकती है, या पच्चो का लंचो आप उसम बना के टिखिन में देशकती हैं, बहुत ही बढ़िया ये पशन से बच्चे खाएंगे, तो इसे तरह हम सभी को फ्राइ कर लेते हैं, तो लिजे फ्रेंट्स, नास्ता बनके मेरा बिल्कुल डेडी है, मतर और ये बेशन का तो दिखे कित्ता क्रिश्पी लग रहा है, फ्र सर्फ कर सकते हैं, तो ये मेरी रेश्पी कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, थैंक्स पर वाचिंग, बाइबार, आज की रेश्पी फ्रेंट्स, अगर आप लोगों को मेरी अच्छी लगी हो, तो फ्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना नही किया होगा, तो प्लीज प्लीज आप लोगों चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, बेल आइकन को पेश कर दीजेगा, ताकि नॉटिफिकेशन आए, और आप मेरी रेश्पी को सबसे पहले देख सके, तब तक ते लिए, बाइ-बाइ झाल